So all right guys, men physique championship के 1st call out की रिपोर्ट आ चुकी है और, अ, मुझे लगता है कि इस बार फिर से एक बार Brandon hendrickson फिर से ले जाएंगे। And you can see the Brandon physique, the world men physique championship. So Mr Olympia 2022 मुझे लगता है यही विन करेंगे। Look at his back guys, यार मैंने लास्ट टाइम जैसे बताया था आपको कि यार उनकी जो स्नीक पीक, जो डेप्थनेस आती है ना लोअर बैक से लेके ऊपर तक सेपरेशन जाती है, बहुत ही ज़बरदस्त है। और इस बार वो जानबूझ के, उनको मालूम है कि ये उसका प्लस पॉइंट है, वो जानबूझ के दिखा रहे हैं इवन 2 और 3 टाइम भी, इवन जब ट्रांजिशंस भी जजेस करवाते हैं तब भी ये शो करते हैं। Look at this. So guys एक और बात मैं बताऊं, उनका फ्रंट पोज उनको मालूम है कि फ्रंट पोज उनका बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और तो ये कोशिश करते हैं बैक पे ज़्यादा टर्न ना हो, और जब ये बैक पोज से सीधा लैट स्प्रेड देते हैं, आर्म्स ओपन करते हैं तो, तो बैक इनकी फ्लैट हो जाती है। तो guys Indian Bhuvan Chauhan, Indian athlete, तो फ्लैग वाला जो इन्होंने ये कॉस्ट्यूम डाला है बहुत ही ऑसम है। एंड मुझे लगता है <laughs> कोई इस पे वो सवाल ना उठा दे कि फ्लैग शॉर्ट्स पे डाला हुआ है। एनीवे, बट पोजिंग बहुत अच्छी रही। भुवन मुझे पता नहीं क्यों यहाँ पे डिप्लीट नज़र आए और फ्लैट नज़र आए। पोजिंग बहुत ही अच्छी रही, बहुत अच्छा रहा। एंड, uh, सो लास्ट जो Mr Olympia हुआ था, Erin banks जो सेकंड आए थे, मुझे लगता है इस बार बहुत ज़बरदस्त टक्कर देने वाले हैं। अगर हम इन दोनों का कंपैरिजन देखें तो बहुत ही लाजवाब फिजिक है। Erin banks फ्रंट से इतने शानदार नहीं है, लेकिन बैक बहुत ही अच्छी है। अगर ये बैक का आर्म्स को ओपन करके खड़े होते हैं, look at his fibre, lower back पे जो इनके फाइबर आते हैं, और बहुत ही वी टेपर और विड्थ भी है बैक में और थिकनेस भी है। See his shoulder, back separation. तो इस बार फिर से एक बार टक्कर होगी, एक बार फिर से मुकाबला होगा Erin banks एंड Brandon के बीच में। तो गाइस अगले हैं हमारे क्यॉन। क्यॉन जो है, ये जितने भी मैं आपको एथलीट दिखा रहा हूँ ये सारे टॉप 10 एथलीट हैं, टॉप 10 में हैं। वाओ क्या फिजीक है क्यॉन का यार। मैंने जैसे बताया कि लास्ट टाइम जिस तरह से वो मार्शल आर्ट के स्टाइल में पोजिंग करते हैं, यार पोजिंग करने का जो स्टाइल है सी वो बहुत ही ऑसम है इनका। और ऑफ कोर्स इनका कोर एरिया थोड़ा सा ऐसा थोड़ा बड़ा लगता है, लेकिन ये अपर बॉडी को इतना ह्यूज करके लेके आते हैं, अपर बॉडी इनकी ह्यूज है, जेनेटिक्स इनकी मसल बेली राउंडनेस है तो स्मॉल लगती है वेस्ट, तो अच्छे लग रहे हैं। क्यों brand Andre, oh my god, Andre फिर से एक बार मुझे लगता है कंडीशनिंग नहीं लेके आने वाले। यार क्या हो गया Anderson को।
कि ये इनका यार जितने ये आर्नोल्ड क्लासिक के बाद फिर से डाउन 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 इतने डाउन चले जाएंगे ये मुझे नहीं पता था। डाउन जाते ही जा रहे हैं यार। सेकंड आके फिर से फोर्थ सेवेंथ कहाँ चले गए। डेगो मोटो, डेगो मोटो यार लास्ट टाइम देखो ये ना एथलीट जो है आई थिंक सो ये थर्ड आए थे और ये आ, मतलब कि ऐसे ही जजेस ने दे दिया था। ऑल ऑल अबाउट ओलंपिया वाले जो अरविल भाई जी हैं उन्होंने भी इनको टॉप टेन से बाहर रखा था, उनको समझ नहीं आया था। बट इस टाइम मैं जब इनको देख रहा हूँ यार, इनकी बैक सारे एथलीट से सबसे अच्छी बैक है और शोल्डर बहुत अच्छे हैं और मतलब कि we taper एक फ्रंट से भी एक we taper आते हैं और साइज़ बहुत अच्छा है इनके पास। लेकिन कोर मुझे इनका समझ नहीं आता यार, कोर इतना अच्छा मुझे नहीं लगता इनका। ओ my God, it's my favourite athlete Ryan Terry, mind blowing यार। इस बंदे ने अगर किसी एथलीट ने इम्प्रूवमेंट की है ना तो रियन टेरी ने की है। क्या ब्यूटीफुल फिजिक और क्या पर्सनैलिटी है रियन की। मैं ऑलरेडी शुरू से इनका फ़ैन हूँ और मैं इनकी पोजिंग स्टाइल को कॉपी करता रहा हूँ हमेशा। बहुत टफ था लेकिन फ़िलहाल इन्होंने खुद ही छोड़ दिया है उस स्टाइल को। लुक एट his, पहले इनकी we taper नहीं आता था और एक साल का गैप लेके इन्होंने साइज़ गेन किया है और बहुत ही अच्छे से इस मेन फिजिक डिवीज़न को समझते हैं। साइज़ नहीं है लेकिन ब्यूटीफुल इतना लेके आते हैं ना फिजिक को। ये हमारे Ali Bilal one side, my god, one side physique है ये यार, टॉप नॉच फिजिक है अली बिलाल की। अली बिलाल ने बताया था, जजेस ने उनको बोला था अगर तुम ऐसी फिजिक ओलंपिया में लेके आए तो टॉप फाइव में होगे और my God मुझे लगता है ये टॉप फाइव में है। और बहुत ही अपना सेरेजे एरिया देखिए, मिड सेशन देखिए कितना शार्प है। तो चलिए ले चलते हैं आपको जहाँ पे कंपैरिजन राउंड है और ये जो बीच में कोरे मोरेस हैं ये मेरे एथलीट कोच हैं। मैंने इनसे जब 2022 का कॉन्टेस्ट किया था Sheru classic, that time I was bronze medal, इनसे ट्रेनिंग ली थी और मेरी वेस्ट बहुत ही मतलब कि स्मॉल हो गई थी उस टाइम पे इनसे ट्रेनिंग लेने के बाद। और बहुत अच्छी, सिर्फ पोजिंग में मैं मार खाया था। मुझे याद है मैं बैक को स्क्वीज़ कर लिया था, ओपन नहीं कर पाया था। तो चलिए देखते हैं यार इनका जो ये आ, ये साइड पे कर दिया है, ये 1st call out है गाइस।
ये जो जितने भी कंपैरिजन हो रहे हैं मैं आपको बता दूं, ये फिफ्थ से लेके टॉप टेन, मतलब कि ये टॉप फाइव से टॉप टेन का कंपैरिजन है। इनमें से आ, आ, मैं बताऊं कि आ, ये Andre है, अली बिलाल है, कोरे मोरिस है, क्यॉन है, रियॉन टेरी है। तो ये इन्होंने स्विच किसको किया है? कोरे मोरिस ने स्विच कर दिया है सेट। यार ये बीच वाले एथलीट नए हैं, मुझे इनका नाम नहीं मालूम। रियॉन टेरी ने स्विच किया है अली बिलाल को। अली बिलाल का यार फर्स्ट डेब्यू है और बहुत ही अच्छा है यार, बट मुझे यार Anderson से यार ये उम्मीद नहीं थी यार। Andre और ही डाउन टू डाउन जाते जा रहे हैं। इनको चाहिए यार, इनको कोई समझाओ यार, क्या कर क्या रहे हैं यार, इतने अच्छे एथलीट होके। कंपैरिजन राउंड चल रहा है गाइस। कोरे मोरिस हमेशा कंडीशनिंग से मार खाते थे, लेकिन इस बार बहुत अच्छी कंडीशनिंग लेके आए हैं। इनका वेस्ट एरिया गाइस बहुत ही स्मॉल है। मैंने एक दिन कोच से पूछा, मैं कहा कोच आपका वेस्ट कितना है, तो he said guys 26। My God, इतनी स्मॉल वेस्ट है इनकी। और look at his back, and इनको डेल्ट किंग के नाम से बुलाते हैं इनके जितने भी फ्रेंड्स हैं। इनका शोल्डर बहुत ही है डेंस हैवी शोल्डर है इनका। तो रियॉन टेरी मुझे लगता है यहाँ पे सिक्स नंबर पे आने वाले हैं, आ, या फिर ये नए एथलीट सिक्स नंबर पे होंगे या रियॉन टेरी सिक्स नंबर पे होंगे। कायन मुझे लगता है सेवेंथ पे होंगे। आ, आ, जो मेरी प्रेडिक्शन है, मैं सही बताऊं तो रियॉन सिक्स या सिक्स नंबर पे होने चाहिए। आ, ये देखिए Anderson ने ये लूज छोड़ दिया है अपने गट को। ये बहुत बड़ी, ये क्या कर क्या रहे हैं यार, मुझे समझ नहीं आता क्या देख क्या रहे हैं। इनको चाहिए कि यार पोज को होल्ड करके रखें। क्योन ने भी होल्ड करके रखा हुआ है। सो इनमें से टॉप फाइव चूज़ किए जाएंगे। सो जो नेक्स्ट एथलीट आ रहे हैं गाइस, ये डेगोमोटो और ये भी नए एथलीट हैं और अच्छे एथलीट हैं, मैंने काफ़ी बार इनको देखा है। तो Last time third आए थे डोकोमोटो। वाह, what a physique guys. इन दोनों में से थर्ड एंड फोर्थ का कंपैरिजन किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं टॉप फिफ्थ में रियॉन टेरी होंगे एंड ये कंपैरिजन राउंड है। इस कंपैरिजन राउंड में थर्ड एंड फोर्थ को चूज़ किया जाएगा एंड अकॉर्डिंग टू मी ये सेट कर लिया है इन्होंने थर्ड और फोर्थ जजेस ने। And the first and second का कंपैरिजन राउंड है। तो गाइज़ यार मैं आपको बताऊं, मैं, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती मिलेंगी और आपको एक अच्छी गुड न्यूज़ भी मैं दूंगा। मुझे एज ए जज सिलेक्ट कर लिया है एक बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन में मेन फिजिक फिट को जजिंग करने के लिए। बहुत जल्दी मैं आपको वो सारे ब्लॉग्स भी बताऊंगा जो मैं जज करूंगा। एंड, uh, गाइस यार इनका कोर बहुत ही स्ट्रॉन्ग है यार। ब्रैंडन नेक्स्ट लेवल फिजिक लेके आए हैं और बहुत और इम्प्रूवमेंट है इनमें। वाह, मैंने कहा था ना ये अपने बैक को ना छुपाते हैं। ये देखिए, ये जब जैसे आर्म्स खोलते हैं ना तब इनका बैक इतना अच्छा नहीं दिखाई देता, लेकिन वो जो स्नेक पीक दिखाते हैं ना तो उसमें बहुत अच्छे लगते हैं। ये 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 बार बार जजेस को यही दिखाएंगे यार। उनका ना जेनेटिक ही ऐसा बना हुआ है, उनकी बैक में थिकनेस है, लेकिन वो जिस पोज में आके दिखाना चाहते हैं वो पोज में थिकनेस नहीं दिखाई देती, उसमें बैक फ्लैट हो जाती है। फ्रंट पोज उनका बहुत अच्छा जाता है। ये, ये लोअर बैक दिखा के फिर ये फ्रंट पे जैसे ही आर्म्स ओपन करेंगे आप देख सकते हो लोअर बैक में थिकनेस है, लेकिन इस पोजीशन पे आके वो चीज़ दिखाई नहीं देती। ये फिर से एक बार ये दिखाएंगे कि मेरी बैक में थिकनेस है भैया, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे जेनेटिक्स ऐसे हैं। लेकिन क्योंकि फ्रंट से लैट्स इनके बहुत अच्छे हैं। डेल्ट अगर मैं कंपैरिजन करूं एरिक से ज़्यादा।
सो गाइज ये थी Pre judging एंड इसके बाद फिनाले में कुछ भी हो सकता है, लेकिन टॉप लिस्ट में यही एथलीट सारे रहने वाले हैं। एंड प्लीज़ जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है Rakesh underscore fitness T V. I am a men physique athlete, Sheru Classic and Amateur Olympia bronze medal, so two time national gold medalist.
So comment box में कमेंट करके बताइए आपको मेरी कमेंट्री कैसे लगी। I will more improve. Thank you so much. जल्दी ही नई अपडेट लेके मैं मिलूँगा आपको। गुड नाइट। बैंड बज गई है यार। <laughs> Okay guys, see you.